दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel study with Samar में। आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं राजस्थान में आई फॉरेस्ट गार्ड एंड Forester की भर्ती के सिलेबस के बारे में। तो इस वीडियो में इस वैकेंसी के बारे में पूरी डिटेल्स और इसके सिलेबस के बारे में पूरी जानकारी दूंगा आपको स्टेप बाय स्टेप। तो फ्रेंड्स, किसी भी गवर्नमेंट जॉब की जानकारी उसकी सिलेबस पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे सभी वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। और इस वीडियो को जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा ताकि वो भी जान सके इस सिलेबस के बारे में। और प्लीज़ अगर वीडियो अच्छा लगे तो उसे एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो जैसा कि दोस्तों यहाँ पे देख पाएंगे Rajasthan RSMSSB forester and forest guard online form 2020। तो फ्रेंड्स, सिलेबस बताने से पहले आपको इस वैकेंसी के बारे में शॉर्ट में बता दे रहा हूँ ताकि आपके सभी डाउट्स क्लियर हो जाएं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले बात कर लें हम इसके ऑर्गेनाइजेशन नेम की। तो यहाँ पे आप देख पाएंगे राजस्थान स्टाफ सिलेक्शन बोर्ड, यानी कि शॉर्ट फॉर्म में इसे RSMSSB के नाम से जाना जाता है और इसने फॉरेस्ट गार्ड और Forester के 1128 पदों पर आवेदन आमंत्रित किया है। तो जो भी कैंडिडेट इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वीडियो को पूरा कंप्लीट देखिएगा, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। यदि आप वीडियो को स्किप कर देंगे तो आप तक गलत इन्फॉर्मेशन जा सकती है। तो सबसे पहले बात करें महत्वपूर्ण तिथियों की। तो दोस्तों इसका आवेदन स्टार्ट हो रहा है 8 दिसंबर 2020 से और आवेदन करने की जो अंतिम तिथि होगी 7 जनवरी 2021 होगी। यहाँ पर दोस्तों कुछ मिसप्रिंटिंग हो गई है। आवेदन करने की जो अंतिम तिथि है 7 जनवरी 2021 होगी। वहीं उम्र सीमा की बात कर लें तो 1 जनवरी 2021 के गणना के आधार पर Forester के लिए 18 से लेकर 40 वर्ष, वहीं फॉरेस्ट गार्ड के लिए 18 से लेकर 24 वर्ष की उम्र सीमा निर्धारित की गई है। और साथ ही इसमें आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों के लिए आयु सीमा में छूट भी दी गई है, जिसमें एस सी एस टी के लिए 5 साल और ओबीसी नॉन क्रीमिलेयर के लिए 3 वर्ष की उम्र सीमा में छूट दी गई है। वहीं दोस्तों एप्लीकेशन फ़ीस की अगर हम बात कर लें तो इसमें जनरल, ओबीसी और अदर स्टेट के अभ्यर्थियों के लिए 450 रुपये का शुल्क होगा। वहीं बीसी, ओबीसी नॉन क्रीमिलेयर के लिए 350 रुपये, एससी एसटी कैटेगरी के लिए 250 रुपये का शुल्क देना होगा। और इसके फ़ीस का भुगतान आप online debit card, credit card या फिर नेट बैंकिंग के माध्यम से कर पाएंगे। दोस्तों वीडियो पूरा देखने के बाद यदि आपको इस वीडियो से संबंधित कोई भी सुझाव या आपकी कोई भी प्रश्न हो तो आप कमेंट कीजिएगा, मैं आपके कमेंट का रिप्लाई ज़रूर दूंगा। साथ ही दोस्तों इसके आवेदन करने का लिंक और इसके Official Notification का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप चाहे तो वहां से जाकर डिटेल्स को चेक कर सकते हैं। वहीं दोस्तों अगर हम बात कर लें इसकी वैकेंसी डिटेल्स की तो इसमें देख पाएंगे Forester के लिए नॉन टीएसपी एरिया में 73 पोस्ट और टीएसपी एरिया के लिए 14 पोस्ट, तो इस तरह कुल टोटल इसमें 87 पोस्ट है। वहीं फॉरेस्ट गार्ड के लिए नॉन टीएसपी एरिया में 886 पोस्ट और टीएसपी एरिया के लिए 155 पोस्ट, टोटल 1041 पोस्ट है। तो इसमें इस तरह दोनों मिलाकर 1128 पदों पर आवेदन आमंत्रित किया गया।
वहीं फिजिकल स्टैंडर्ड की बात कर लें तो इसमें मेल कैटेगरी के लिए जो हाइट होगी एक सौ तिरसठ सेंटीमीटर और चेस्ट जो होगी चौरासी से लेकर नवासी सेंटीमीटर के बीच में होनी चाहिए। और दोस्तों इसके बारे में अधिक जानकारी आपको बताऊंगा Official Notification के साथ, तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा। साथ ही आपको पूरा सिलेक्शन प्रोसेस और इसका ऑफिशियल सिलेबस बताना हूँ, बताने वाला हूँ स्टेप बाय स्टेप। वहीं फीमेल की बात करें तो फीमेल के लिए जो हाइट होगी 150 सेंटीमीटर और चेस्ट होगी उन्यासी से लेकर चौरासी सेंटीमीटर के बीच में। वहीं दोस्तों बात कर लें मेल कैटेगरी एसटी की, तो इसकी हाइट एक सौ बावन सेंटीमीटर और चेस्ट चौरासी से लेकर नवासी सेंटीमीटर होना चाहिए। वहीं फीमेल एसटी के लिए 145 सेंटीमीटर की हाइट होनी चाहिए और नवासी से लेकर चौरासी सेंटीमीटर के बीच में चेस्ट होनी चाहिए। वहीं दोस्तों अगर हम बात कर लें इसकी पीईटी डिटेल्स की, तो इसमें पैदल चाल होगी 25 किलोमीटर की, दौड़ होगी 4 घंटे में पूरी करनी होगी मेल कैटेगरी के लिए। वहीं फीमेल के लिए 16 किलोमीटर की रेस होगी जो 4 घंटे में पूरी करनी होगी। वहीं सीटअप की बात कर लें तो इसमें मेल कैटेगरी के लिए 1 मिनट में 25 सीटअप करना होगा और क्रिकेट बॉल थ्रो करना होगा 25 मिनट में 25 मीटर मेल कैटेगरी के लिए। वहीं फीमेल की बात कर लें तो फीमेल के लिए स्टैंडिंग जंप होगा 1.35 मीटर का, वहीं शॉर्ट पुट होगा 4.5 मीटर का। दोस्तों अगर हम बात कर लें अब इसके ऑफिशियल सिलेबस के बारे में, तो दोस्तों यदि आप इस एग्जाम की तैयारी के लिए बेस्ट बुक परचेज करना चाहते हैं तो आपको बेस्ट बुक का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप चाहे तो वहां से जाकर बुक को परचेज कर सकते हैं और अपनी तैयारी को आगे बढ़ा सकते हैं। तो सिलेक्शन प्रोसेस यानी कि चयन प्रक्रिया की अगर हम बात कर लें तो इसमें आपका चयन दोस्तों written test, physical standard test और, और फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट यानी कि पीएसटी और पीईटी, इंटरव्यू, मेडिकल एग्जामिनेशन और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के आधार पर किया जाएगा। यानी कि दोस्तों सबसे पहले इसमें आपका एग्ज़ाम आयोजित किया जाएगा और एग्ज़ाम के बाद आपका फिजिकल होगा, फिजिकल के बाद आपका इंटरव्यू आयोजित किया जाएगा। तो सबसे पहले बात कर रिटन एग्ज़ाम के एग्ज़ाम पैटर्न की, तो यहाँ पे आप देख पाएंगे दोनों का दोस्तों जो Rajasthan Forest Guard और Forester का जो एग्ज़ाम पैटर्न होगा ये ऑब्जेक्टिव मल्टीपल चॉइस यानी कि बहुविकल्पीय प्रकार के प्रश्न होंगे और इसमें दोस्तों 100 क्वेश्चन होंगे 100 नंबर के लिए। समय की बात कर ले तो इसमें आपको डेढ़ घंटे यानी कि 90 मिनट का समय दिया जाएगा और पेपर का जो माध्यम होगा दोस्तों केवल हिंदी में आएगा, यानी कि पेपर की जो लैंग्वेज होगी हिंदी होगी। और यहाँ पे देख पाएंगे there will be question based on general knowledge, यानी कि दोस्तों इसमें जो जनरल नॉलेज के क्वेश्चन होंगे वो राजस्थान के जनरल नॉलेज से संबंधित होंगे ज़्यादा से ज़्यादा। तो सबसे पहले बात करें इसमें हम फॉरेस्ट गार्ड सिलेबस की, तो यहाँ पे आप देख पाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं एवरीडे साइंस यानी कि इसमें abbreviation, units, discoveries, innovation, measurement tools, material, scientific reason, difference, making decision और साइंस से संबंधित इसमें प्रश्न पूछे जाएंगे। और दोस्तों इसकी बेस्ट बुक का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाकर वहां से बुक को परचेज कर सकते हैं। वहीं दोस्तों बात कर ले मैथमेटिक्स की, तो मैथमेटिक्स में आपके दोस्तों होंगे fundamental arithmetic operation, domicile, Percentage, ratio and proportion, profit and loss, simple interest, average, discount, partnership, time and work, time and distance. तो इसी से संबंधित आपके मैथमेटिक्स से संबंधित प्रश्न होंगे। और दोस्तों मैथमेटिक्स के लिए भी बेस्ट बुक का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाकर वहां से बुक को परचेज कर सकते हैं। वहीं सोशल स्टडीज़ की बात कर रहे हैं तो इसमें nature of societies, changes, development, importance और पॉलिटिकल एस्पेक्ट से संबंधित प्रश्न होंगे। वहीं दोस्तों बात कर लें जियोग्राफी की, तो जियोग्राफी में देख सकते हैं geography of Rajasthan and India, यानी कि इसमें जो प्रश्न होंगे राजस्थान और इंडिया दोनों के होंगे, जिसमें कि area, map, population, water resource, mineral in Rajasthan से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। वहीं अगर हम बात कर लें हिस्ट्री की, तो हिस्ट्री में भी दोस्तों आपका राजस्थान और इंडिया से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे, जिसमें कि historical place, places, mountains, freedom movement और इम्पोर्टेंट डेट तथा ईयर से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। वहीं दोस्तों अगर हम बात कर लें कल्चर की, तो इसमें culture, arts, book, painting, major festival और फेयर से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे जो कि राजस्थान से संबंधित होंगे। वहीं दोस्तों अगर हम बात कर लें इसके करंट अफेयर्स करंट अफेयर्स की, तो करंट अफेयर्स में देख पाएंगे scientific progress, development, national international awards यानी कि पुरस्कार से संबंधित प्रश्न होंगे। Indian language, books, script, capital यानी कि राजधानी होगी, करेंसी यानी कि मुद्रा से संबंधित प्रश्न होंगे, स्पोर्ट्स से संबंधित प्रश्न होंगे। और दोस्तों करंट अफेयर में आप इसकी तैयारी के लिए एक न्यूज़पेपर रोज़ पढ़िएगा और करंट अफेयर्स की तैयारी के लिए भी आपको बेस्ट बुक का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप चाहें तो वहां से जाकर बुक को परचेज कर सकते हैं। तो दोस्तों सीटअप की बात कर लें तो सीटअप के लिए यहाँ पे देख पाएंगे, सीटअप के लिए अभ्यर्थी अपनी पीठ के बल लेटेगा, टखनों को थामने के सहारे उसके साथ पूर्ण टांगे रूप से तनी और अपने शरीर के ऊपर उठाएगा। उठाते समय अपने शरीर को कम से कम 90 डिग्री तक उठाएगा, उसकी दोनों टांगें उठनी नहीं होनी चाहिए। स्टैंडिंग ब्रॉड जंप्स के लिए अभ्यर्थी स्थिर तथा बिना दौड़ लगाए से कूदेगी और कूदने के साथ ही टेक लगाते समय दोनों टांगों को साथ रखेगी। तो इस तरह यहाँ पे आप सीटअप की जो डेट महत्वपूर्ण जानकारियाँ होंगी आप चेक कर पाएंगे। उसके बाद दोस्तों आपका होगा इंटरव्यू। तो इंटरव्यू में आपको 10 नंबर दिए जाएंगे, यानी कि दोस्तों यदि आप एग्ज़ाम क्वालिफाई करते हैं, उसके बाद फिजिकल क्वालिफाई करते हैं तो आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। और इंटरव्यू में जब आप क्वालिफाई कर लेंगे तो आपका होगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल होगा। मेडिकल के बाद आपका इसमें चयन किया जाएगा। और इस वैकेंसी के लिए दोस्तों आप पूरे भारत से आवेदन कर सकते हैं, चाहे आप किसी भी स्टेट के अभ्यर्थी हो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं।
शैक्षिक योग्यता की अगर हम बात कर लें तो इसमें देख पाएंगे जो वनपाल के लिए जो शैक्षिक योग्यता टेन प्लस टू इंटरमीडिएट होगा। साथ ही दोस्तों इसमें देवनागरी में लिखी हिंदी में कार्य करने का ज्ञान एवं राजस्थानी संस्कृत का ज्ञान होना चाहिए, तो आप इस पोस्ट के लिए आवेदन कर पाएंगे। वहीं बात कर लें वन रक्षक यानी कि फॉरेस्ट गार्ड की, तो इसके लिए किसी भी बोर्ड से दसवीं क्लास उत्तीर्ण होना चाहिए। साथ ही इसमें आपको देवनागरी लिपि में हिंदी कार्य करने का ज्ञान एवं राजस्थान की संस्कृत का ज्ञान होना चाहिए। साथ ही एक बात आपको इसमें बताता हूँ दोस्तों कि जो व्यक्ति पाठ्यक्रम के अंतिम वर्ष की परीक्षा में उपस्थित हुआ है या सम्मिलित हो रहा है, जो इन निम्न नियमों का उल्लिखित पद के लिए शैक्षिक योग्यता की आवश्यकता है, तो उसके लिए आवेदन के पात्र होगा। यानी कि दोस्तों यदि आप दसवीं और बारहवीं के एग्ज़ाम देने वाले हैं तो आप इस फॉर्म के लिए आवेदन कर सकते हैं। तो यहाँ पे देख पाएंगे मुख्य परीक्षा में उपस्थित होने से पहले जहाँ लिखित परीक्षा और साक्षात्कार के दो चरणों से माध्यम में चयन किया जाता है। साक्षात्कार में उपस्थित होने से पहले जहाँ लिखित परीक्षा और साक्षात्कार के माध्यम में चयन किया जाता है। और साथ ही दोस्तों यहाँ पे देख पाएंगे लिखित परीक्षा या साक्षात्कार में उपस्थित होने से पहले जहाँ केवल लिखित परीक्षा या साक्षात्कार के माध्यम से चयन किया जाना है, जैसा भी मामला हो तो आप यहाँ पे आवेदन कर पाएंगे। तो यहाँ पे चेस्ट और हाइट के बारे में दोस्तों आप चेक कर सकते हैं, जो आपको मैंने पहले ही बता दिया है। साथ ही यहाँ पे सीटअप और सब कुछ डिटेल्स है, यहाँ पे आप चेक कर पाएंगे। अन्य योग्यता की बात कर लें तो दोस्तों इसमें आपका स्वस्थ होना ज़रूरी है, साथ ही आपका चरित्र भी सही होना चाहिए। राष्ट्रीयता की बात कर लें तो राष्ट्रीयता आप यहाँ पे देख पाएंगे। साथ ही एज लिमिट की बात कर लें तो एज लिमिट भी यहाँ पे डिटेल्स आप चेक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा। यदि अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा ताकि हमारे सभी वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो इस वीडियो में अभी के लिए बस इतना ही, मिलेंगे फिर अगले वीडियो में एक नई वैकेंसी के साथ। तब तक के लिए थैंक यू।